Jai shri Krishna. कैसे हैं आप सभी लोग? हम आशा करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल स्पिरिचुअल लव ट्रिपल टू में। हम ईश्वर से आप सभी के लिए प्रार्थना करते हैं, आपकी जो भी विश है वो सारी विशेष पूरी हो जाएं, आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिले, आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ पॉजिटिव हो। डियर, आज हम इस टॉपिक पे रीडिंग करने वाले हैं जिससे आप प्यार करते हैं वो आपसे क्या छुपा रहे हैं, उनके दिल में अभी क्या चल रहा है, फिर वो आपसे छुपाना चाहते हैं। तो डियर, आज हम इस टॉपिक पर रीडिंग करने वाले हैं। हमने इसमें Pile दे रखी है, आप एक Pile चूज़ कर लीजिए, फिर आप अपनी रीडिंग देखिए। आपको पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव नहीं होना है। Jai shri Krishna. Jai Shri Krishna. Option number one, कैसे हैं आप? I hope आप स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल स्पिरिचुअल लव ट्रिपल टू में। हम ईश्वर से आपके लिए प्रार्थना करते हैं, आपकी जो भी विश है वो सारी विशेष पूरी हो जाए, आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिले, आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ पॉजिटिव हो। डियर, पहले हम बता देते हैं आपका बर्थ मंथ। आपका बर्थ मंथ हो सकता है फरवरी, जुलाई, सितंबर, अक्टूबर, जनवरी, मार्च। डियर, ये आपका बर्थ मंथ हो सकता है। अब हम आपको बता देते हैं आपके नेम का फर्स्ट लेटर। आपके नेम का फर्स्ट लेटर हो सकता है A N G R L U X V S. Dear, ये आपके नेम के फर्स्ट लेटर हो सकते हैं। अब हम आपको बता देते हैं आपकी डेट ऑफ बर्थ। आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी भी महीने की एक तारीख, पाँच तारीख, सात तारीख, पंद्रह तारीख, सत्रह तारीख, इक्कीस तारीख, तेईस तारीख, उनतीस तारीख, इकतीस तारीख। डियर, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है या फिर जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं ये उनकी भी हो सकती है। अब हम आपको साइन बता देते हैं। इसमें बहुत स्ट्रॉन्ग है air sign, earth sign, fire sign बहुत कम है। डियर, अब हम आपको बता देते हैं जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं वो आपसे क्या छुपा रहे हैं, उनकी अभी एनर्जी क्या है। डियर, कुछ लोगों के पर्सन हैं जो आपसे लड़ाई करने के मौके ढूंढ रहे हैं। वो आपसे बात करते हैं, आप में कमियां निकालते रहते हैं, या फिर पहले वो जैसे थे वैसे वो अब नहीं है। पहले हम आपको कंडीशन बता देते हैं तभी आप समझ पाएंगे। डियर, ये जो पहले थे वैसे अब नहीं है, अब इनमें बहुत सारे बदलाव आ रहे हैं और आप समझ नहीं पा रहे कि ऐसा क्यों हो रहा है। आप उनसे पूछते भी होंगे कि अब आपको क्या हो गया है। आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा।
डियर, आप बहुत ज़्यादा नेगेटिव भी हैं, बहुत ज़्यादा सैड एनर्जी में भी हैं। आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि पहले इन्होंने आपको बहुत समझा है। अब ये आपकी सही बात को भी इस तरह से बना देते हैं कि जैसे बहुत बड़ा गुनाह कर दिया आपने। बहुत कुछ ही आपको बोलते हैं, बहुत कुछ सुनाते हैं। अब आपकी जो पहले की बातें हैं उनमें भी ये कमियां निकालते हैं। अब ये आपको सिर्फ और सिर्फ गलत ही ठहराने की कोशिश करते हैं कि आप गलत हैं, और आपको समझ भी नहीं आ रहा। आपको लगता है कि अचानक से ऐसा क्यों हो गया, पहले तो बहुत प्यार था, पहले तो बहुत सब कुछ अच्छा था। आप इनसे पूछते भी होंगे कि अगर आपकी ज़िंदगी में कोई है, आपको हमें छोड़ना है तो आप छोड़ दो, लेकिन इस तरह से लड़ाई झगड़े और इस तरह से मुझे गलत बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको पता चल जाता है। आपकी इंट्यूशन इतनी स्ट्रॉन्ग है कि आपको सब कुछ पता चल जाता है। अगर ये कभी गुस्से में बोलते हैं तो वो अलग बात हो जाती है, लेकिन जो अभी ये बोल रहे हैं वो आपको समझ में आ रहा है। आपको हर एक चीज़ इनकी समझ में आती है, कब ये गुस्से में बोल रहे हैं, कब ये जानबूझ करके आपको गलत बता रहे हैं, आपको हर एक चीज़ समझ में आती है। आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हैं और आप ईश्वर के भी बहुत करीब हैं। आपको बहुत सारी चीज़ें पता चल जाती हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप इनके साथ रिश्ते में हैं इसलिए पता चल जाता है, आप किसी के बारे में भी जान लेते हैं कि ये इंसान सच बोल रहा है कि झूठ बोल रहा है। आपकी इंट्यूशन आपको बताने लगती है। कोई इंसान अगर आपके साथ धोखा कर रहा है, आपको झूठ बोल रहा है, तो आप समझ जाते हैं कि ये इंसान कुछ तो कह रहा है गलत। तो डियर, आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग है और आपको शक हो रहा है कि ये आपको धोखा दे रहे हैं, इनकी ज़िंदगी में कोई और आ गया है, ये किसी और के साथ बढ़ना चाहते हैं या फिर आपको छोड़ना चाहते हैं। डियर, हो सकता है कि इन्होंने पहले भी ऐसे किया हो, आपने इन्हें बहुत मौके दिए हों, तो अब आप इनकी आदत से बहुत अच्छे से वाकिफ़ हो चुके हैं। इनकी आदतें ऐसी हैं कि आप इनकी आदतों से जान जाते हैं कि कब ये क्या करने की सोच रहे हैं। हो सकता है कि पहले भी इनकी ज़िंदगी में कोई आया हो तो इन्होंने इसी तरह से सब कुछ किया हो और फिर आपसे लड़ाई की हो, झगड़े की हो, आपसे दूरियां बना ली हो, तो आपने सोचा कि कोई बात नहीं, जा रहे हैं जाने दो। लेकिन फिर ये आपकी ज़िंदगी में आए, फिर रोने लगे, फिर आपसे बोलने लगे और आपने तो इनसे सच्चा प्यार किया है, टाइम पास तो किया नहीं है, तो आपने इन्हें माफ़ कर दिया हो, फिर से इन्हें अपनी ज़िंदगी में जगह दे दी हो। आप टूट जाते हैं इनके ऐसे धोखे से और ये फिर से ऐसे कर रहे हैं और आप पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि आप इन पे शक करते हैं, आप शक्की हैं, आपकी सोच बहुत छोटी है। तो डियर, ये आपसे छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी बातों से, अपने गलत इल्ज़ाम लगाने से ये अपनी बात छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि इनकी ज़िंदगी में कोई ऑनलाइन आया है या फिर ये अभी हाल फ़िलहाल में किसी पार्टी में गए होंगे तो वहाँ पे इन्हें कोई मिला है। ये किसी से भी कनेक्ट हो जाते हैं, किसी से भी बात करने लगते हैं, इन्हें इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके ऊपर क्या बीतेगी, आपको कैसा लगेगा, आपने कितनी बार इन्हें मौके दिए, ये सब कुछ भूल जाते हैं। सिर्फ और सिर्फ इन्हें याद रहता है अपने बारे में। इन्हें अच्छा लग रहा है किसी से बात करके, किसी से बात कर रहे हैं, इस वजह से ये आपसे बोल रहे हैं कि इनके पास टाइम नहीं है, ये आपसे बात नहीं कर सकते हैं। इनकी ज़िंदगी में बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से कोई आ गया है, वो इनसे ज़्यादा स्टेबल भी हो सकते हैं। और कभी-कभी क्या होता है ना कि कोई नया-नया इंसान आया होता है तो वो अच्छा भी लगता है, तो वही वाला हाल इनका है। अभी इनकी ज़िंदगी में कोई आया है जिससे ये बात कर रहे हैं। हो सकता है कि इनकी फैमिली के लोग इनके लिए रिश्ता देख रहे हों और इन्होंने बोला हो कि इनकी फैमिली के लोग रिश्ता, इन्होंने आपसे बोला भी हो कि इनके लिए इनकी फैमिली के लोग रिश्ता देख रहे हैं शादी के लिए, लेकिन इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो डियर, ये आपको ऐसा दिखा रहे हैं कि इन्हें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, देख रहे हैं देखने देते हैं, मुझे कौन सी शादी करनी है, मेरे लिए कौन सा वो है, लेकिन ये आपको गुमराह कर रहे हैं। ये उनसे बात भी करने लगे हैं। आपको हो सकता है कि ऐसा बताते हों कि इनकी मजबूरी है उनसे शादी करना, और हो सकता है कि अभी आप बहुत मजबूर हो, आप शादी ना कर सकते हो, तो ये आपसे बोलते हों कि इनकी फैमिली के लोग रिश्ता देख रहे हैं लेकिन ये शादी नहीं करेंगे। वो लोग देख रहे हैं, देखने देते हैं, लेकिन ये शादी नहीं करेंगे, ये शादी आपसे ही करेंगे। लेकिन डियर, ये झूठ बोल रहे हैं। अगर ये मजबूर हैं तो फिर उसके साथ बातें क्यों बढ़ा रहे हैं, उसको ऐसा क्यों फील करा रहे हैं कि ये उसके लिए बहुत अच्छे हैं, उससे बहुत प्यार भरी बातें क्यों कर रहे हैं। इन्होंने उससे बहुत अच्छे से बात करनी शुरू कर दी है और आपसे बताते हैं कि ये कोई मतलब नहीं रखते हैं किसी से, सिर्फ आपसे रखते हैं, ये छुपा रहे हैं। हो सकता है कि जिस नंबर से आप इनसे बात करते हो उस नंबर से बात ना करते हो, किसी नए नंबर से बात करते हो।
ताकि आपको पता ना चले। ये आपसे झूठ बोल रहे हैं, ये किसी और से बात कर रहे हैं, आपको गुमराह कर रहे हैं। तकलीफ़ इस बात की नहीं है आपको कि ये किसी से बात कर रहे हैं या फिर किसी के साथ रिश्ते में बढ़ रहे हैं। आपको तकलीफ़ इस बात से होती है कि ये आपको गलत साबित करने की कोशिश करते हैं, ये आप पे इल्ज़ाम लगाने की कोशिश करते हैं। तकलीफ़ आपको इस बात से होती है। आपने इनको छूट दे रखी है कि ये कुछ भी करें, ये किसी से भी बात करें, लेकिन ये आप पे जब इल्ज़ाम लगाते हैं, ऐसा नहीं है कि आपने इन्हें जैसे बांध रखा हो। एक होता है कि किसी से बात नहीं कर सकते, तुम उससे बात कर रहे हो तो गलत हो, ऐसा नहीं है। आप ऐसे सोच के नहीं है, आप छोटी सोच के नहीं है। किसी से बात करने से कोई गलत नहीं होता, लेकिन ये जो है ये भरोसे के काबिल नहीं है। कहीं ना कहीं इन्होंने आपका भरोसा इस कदर तोड़ा है और अब आप पे इल्ज़ाम लगाते हैं। पहले इन्होंने ही ऐसी हरकतें की हैं, तभी आपने इन पर शक करना शुरू कर दिया, इन पे भरोसा करना बंद कर दिया, और हमेशा आपका शक सही साबित होता है। अगर ये किसी से बात करे, इनके दिल में अगर कोई गंदी फीलिंग्स ना हो तो डियर आप कभी इन्हें किसी से बात करने के लिए नहीं रोकेंगे। लेकिन ये आपको इल्ज़ाम लगा देते हैं कि आप गलत सोच रहे हैं, आप गलत सोचते हैं, आपकी सोच छोटी है, किसी से भी आप इनको उल्टा सीधा बोल देते हैं। तो डियर इस वजह से आपको तकलीफ़ होती है कि ये खुद गलती करते हैं, खुद गलत होते हैं और इल्ज़ाम आप पे लगा देते हैं। इससे आपको बहुत तकलीफ़ होती है। आपको ऐसा लगता है कि कैसे इंसान से हम प्यार कर रहे हैं जो मेरी रिस्पेक्ट भी नहीं करता, मुझसे प्यार भी नहीं करता, किसी पे भी उसका दिल आ जाता है, किसी से भी बात करता है, एक ऑप्शन की तरह मुझे ट्रीट करता है कि जब कोई नहीं तो फिर ऑप्शन हम हैं। तो डियर आपको ये सारी चीज़ें महसूस होती हैं कि आप इनके लिए एक ऑप्शन है, लेकिन आप प्यार के हाथों मजबूर हैं। आप इनसे प्यार बहुत करते हैं, आपको लगता है टाइम पास वो करते हैं, प्यार हम तो करते हैं ना। तो बस इसी तरह का है, ये किसी और के साथ रिश्ते में है, आपसे छुपा रहे हैं और आपको उल्टा सीधा बोल रहे हैं। आपकी इंट्यूशन आपको जो बता रही है वो सही बोल रही है। ये कोशिश करते हैं कि ये बात दब जाए, आपको ना पता चले, आपको उल्टा सीधा बोलते हैं, लेकिन ये भी बहुत अच्छे से जानते हैं कि आप इनके बारे में जो सोचते हैं, जो बोलते हैं, जो भी सवाल करते हैं वो सही होते हैं, लेकिन ये उसको इनकार करते हैं कि ये सही नहीं है, ये सही नहीं है।
डियर, आप जो सोच रहे हैं, जो आपकी इंट्यूशन बता रही है, वो बिल्कुल सही है। आपके पार्टनर किसी और के साथ रिश्ते में हैं, आपको धोखा दे रहे हैं और वो ये बात आपसे छुपाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आपको पता ना चले और ये सही साबित हो जाए। अगर इनकी ज़िंदगी में उधर से कोई बात बनती बिगड़ती है तो ये आपके पास वापस आ जाए। ऐसा भी नहीं है कि इनको उससे प्यार है, प्यार नहीं है, लेकिन इन्हें लगता है कि अगर यहाँ बात बन गई, सब कुछ अच्छा हुआ तो आपको छोड़ देंगे। अगर यहाँ सब कुछ अच्छा नहीं हुआ तो फिर आप एक ऑप्शन की तरह हैं। इस वजह से ये आपको नहीं बता रहे हैं। ऐसा नहीं है कि ये आपसे डरते हैं, ये आपको बताएंगे तो आप बहुत कुछ इनका करेंगे, ये ऐसा नहीं सोचते हैं। इन्हें बस ये लगता है कि आपको ये खो देंगे। अगर इन्होंने आपको बताया तो ये आपको खो देंगे, अपना एक ऑप्शन खो देंगे। इसलिए डियर ये आपको नहीं बता रहे, ये आपसे छुपा रहे हैं और ये आपको चीट कर रहे हैं। आपकी जो इंट्यूशन आपसे बोल रही है वो सही बोल रही है। आप मेडिटेशन कर सकते हैं अपने लिए ताकि आप हमेशा पॉजिटिव रहें। आप बहुत ज़्यादा पावरफुल पर्सन हैं, आपकी एनर्जी बहुत हायर लेवल की है, आपकी इंट्यूशन आपको बहुत जल्दी गाइड कर देती है। जल्दी से आपकी इंट्यूशन आपको बता देती है कि क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं। ज़रूरी नहीं कि वो बताएं या फिर किसी और से पता चले, ऐसा भी नहीं है। इन्हें ऐसा लगता है कि आपको पता क्यों चल जाता है। तो डियर, आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग है जो आपको बहुत जल्दी सब कुछ बता देती है और जिससे आप दिल से जुड़ते हैं, वो आपके पर्सन हो या फिर कोई फैमिली का इंसान हो या फिर कोई फ्रेंड हो या फिर कोई भी हो, जिससे आप दिल से जुड़ते हैं, बहुत डीप लेवल पे जुड़ते हैं, जिससे आपकी बहुत ज़्यादा बातचीत होती है, कोई काम से बात होती हो या फिर किसी भी तरह से कोई बात होती हो, अगर वो इंसान आपके बारे में कुछ गलत सोच रहा है, वो इंसान आपसे झूठ बोल रहा है, तो आपकी इंट्यूशन बिल्कुल आपको बता देती है और आप अपनी इंट्यूशन की सुनते हैं तो आपके लिए सही साबित होता है। अगर वो इंसान कभी गलत कर देता है, वो चीज़ें हो जाती हैं, तो आपका दिल कहता है कि ये बात तो मेरे मन में आई थी, ये इंट्यूशन मेरी बता रहा था। तो डियर, आपकी इंट्यूशन आपको बहुत जल्दी गाइड कर देती है और जो आपके मन में बात आती है वो सच हो जाती है। तो आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रॉन्ग है, इसकी बात ज़रूर माना किया करिए आप। और आप पॉजिटिव रहिए, अपना ध्यान रखिए और अपने अपनों का ध्यान रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल मत सोचिए, सोचने का काम लोगों का है, लोगों को करने दीजिए। आप तो सिर्फ मेडिटेशन करिए और पॉजिटिव रहिए। आप अपना ध्यान ज़रूर रखिएगा। डियर, अगर आप इस चैनल पर नए हैं, आपका दिल कहता है, आपकी आत्मा कहती, तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते, शेयर कर सकते, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते और अगर आपको वीडियो बहुत पसंद आया है तो कमेंट करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। Jai shri Krishna.
Jai shri Krishna. Option number two, कैसे हैं आप? I hope आप स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल स्पिरिचुअल लव 222 में। हम ईश्वर से आपके लिए प्रार्थना करते हैं आपकी जो भी विश है वो सारी विशेष पूरी हो जाए, आप जो चाहते हैं वो सब आपको मिले। लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ पॉजिटिव हो। डियर, पहले हम बता देते हैं आपका बर्थ मंथ, ये आपका भी हो सकता है या फिर जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रही है उनका भी हो सकता है। आपका बर्थ मंथ हो सकता है जनवरी, जुलाई, जून, मई, सितंबर, मार्च, अगस्त। डियर, ये आपका बर्थ मंथ हो सकता है। अब हम आपको बता देते हैं आपकी डेट ऑफ बर्थ किसी भी महीने की तीन तारीख, चार तारीख, नौ तारीख, दस तारीख, ग्यारह तारीख, बारह तारीख, सोलह तारीख, उन्नीस तारीख, बाईस तारीख, चौबीस तारीख, सत्ताईस तारीख, तीस तारीख। डियर, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। अब हम आपको बता देते हैं आपके नेम का फर्स्ट लेटर। आपके नेम का फर्स्ट लेटर हो सकता है E, R, W, M, G, H, I, L, O, P, S, T, D, F. ये आपके नेम के फर्स्ट लेटर हो सकते हैं। डियर, अब हम आपको बता देते हैं पहले कंडीशन। आपके पार्टनर आपसे बहुत प्यार करते हैं, ये आपको बहुत अच्छे से पता है कि आपके पार्टनर आपसे बहुत प्यार करते हैं। अभी तक उन्होंने आपको बहुत संभाला है, आपके हर सुख दुख में आपका बहुत अच्छे से साथ दिया है, आपको हमेशा पॉजिटिव ही किया है, कभी भी नेगेटिव नहीं किया है। आप उनसे बात करके बहुत पॉजिटिव Feel करते हैं, आपको बहुत पॉजिटिव Feel होता है और जो आपका रिश्ता है वो बहुत खूबसूरत है। आप भी बहुत समझदार हैं और वो भी बहुत समझदार हैं। कभी आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम आती है, आप उनसे बात करने के लिए मना करते हैं या फिर कोई भी बात आप उनसे बोलते हैं तो वो उसे उसी तरह से समझते हैं जैसे आप उनसे बोलते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि हम बोलते कुछ हैं और सामने वाला समझता कुछ है, लेकिन इस रिश्ते में ऐसा नहीं है। आप दोनों ही एक दूसरे को बहुत समझते हैं और कोई तीसरा आपके रिश्ते को कभी तोड़ नहीं सकता। जैसे होता है ना कि कभी कोई किसी से बात करता है तो गलतफहमी हो जाती है, तो फिर बहुत लड़ाई होती है। ये आपके रिश्ते में नहीं होता है। आप लोग अपने प्यार पे इतना भरोसा रखते हैं कि किसी की बातों में कभी नहीं आते।
आप कभी-कभी अपनी आंखों देखा भी झुटला देते हैं। आपको लगता नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, शायद हमने जो देखा वो गलत हो। तो डियर, आपका रिश्ता बहुत स्ट्रांग है। और पता है आपको, कभी-कभी क्या होता है कि रिश्ता बहुत खूबसूरत होता है, लेकिन सोच की वजह से भी वो रिश्ता ख़राब हो जाता है। किसी ने कुछ कहा, उस पर सवाल जवाब, लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। किसी ने कुछ कहा, उसके बारे में हमने पॉजिटिव नहीं सोचा और सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव सोच लिया। अगर पार्टनर ने कोई बात छुपा ली, नहीं बताया और वो बात किसी और से पता हो गई, उस पर नेगेटिव सोच लेते हैं। ये नहीं सोचते कि शायद इसमें कोई बात हो सकती है, अगर नहीं बताया तो बाद में बता देंगे, और नहीं भी बताया तो कौन सी इतनी बड़ी बात हो गई, प्यार से बड़ी तो ये बात नहीं है ना। तो डियर, इस वजह से भी बहुत लोगों का रिश्ता ख़राब हो जाता है। और आपके रिश्ते में इतनी पॉजिटिविटी है, इतनी पॉजिटिविटी है कि आपका रिश्ता कभी ख़राब नहीं हो सकता, कभी ख़राब नहीं हो सकता। कुछ लोग हैं जो क्रश की एनर्जी में भी हैं। ये रीडिंग अपने क्रश के लिए देख रहे हैं कि वो आपसे क्या छुपा रहे हैं। इनके दिल में ऐसा नहीं था, लेकिन आप सिर्फ और सिर्फ इनके बारे में सोचते थे, इनके बारे में सोचते थे, इनके लिए सोचते थे, इसलिए इनके दिल में भी आपके लिए फीलिंग्स है। ये भी आपसे प्यार करने लगे हैं। कुछ लोग जो रिश्ते में हैं, अभी सब कुछ ठीक है, लेकिन अभी थोड़े बहुत उन्हें टेंशन है, इस वजह से वो आपसे बात नहीं कर रहे हैं, कम बात कर रहे हैं। और आप भी बहुत समझदार हैं और वो ये चाहते हैं कि आप अपनी समझदारी को बना कर रखें। और वो जो आपसे बात छुपा रहे हैं वो फैमिली इशू है। हो सकता है कि आप इनसे शादी के लिए बोल रहे हो तो इनकी फैमिली इनके रिश्ते के लिए नहीं मान रही है, आपके रिश्ते के लिए नहीं मान रही है, और ये आपसे झूठ बोल रहे हैं। ये आपसे बोल रहे हैं कि आज नहीं कल फैमिली मान जाएगी, वो अभी कुछ बोल नहीं रहे, लेकिन इनकी फैमिली इनको बहुत कुछ सुना रही है, बहुत कुछ सुना रही है, अपने एहसान गिना रहे हैं, बहुत कुछ बोल रहे हैं कि तुम्हारे लिए हमने ये किया, तुम्हारे लिए हमने ये किया, आज तुम्हारे लिए चार दिन का प्यार बहुत कुछ हो गया, तुम उसके लिए सब कुछ कर रहे हो, उसके लिए कुछ सब कुछ करने के लिए तैयार हो। तो डियर, इनकी फैमिली इन्हें अपने एहसान गिना रही है। हो सकता है कि इनकी लाइफ में कभी बहुत प्रॉब्लम आई हो, कभी ये बहुत ज़्यादा बीमार हो गए हों तो इनकी फैमिली ने इन्हें बहुत अच्छे से संभाला हो। हो सकता है कि इन्हें स्टेबल होने में बहुत टाइम लगा हो, तो इनकी फैमिली ने कभी इनसे बोला ना हो कि तुम कुछ करते नहीं हो, इन्हें फुल टाइम दिया कि तुम अपने करियर पे ध्यान दो, अभी जिम्मेदारियों में मत पड़ो। तो डियर, आज इनकी फैमिली इन्हें एहसान गिना रही है।
और ये अपनी फैमिली की बात आपको नहीं बताते हैं, आपसे झूठ बोलते हैं। इस वक्त इनको इनकी फैमिली नहीं समझ रही है, इनसे बात भी नहीं करती है, जैसे कोई अजनबी जिसे हम जानते ही नहीं। और ये ये सारी बातें आपसे छुपाते हैं। आप इनसे बोलते हैं कि फैमिली में सब कुछ ठीक है, तो ये बोलते हैं हाँ सब कुछ ठीक है। आपसे सब लोग अच्छे से बात करते हैं, ये बोलते हैं हाँ सब लोग अच्छे से बात करते हैं, सब लोग अच्छे से बात करते हैं, सब अच्छा बोलते हैं, लेकिन ये आपसे झूठ बोलते हैं क्योंकि आपको टेंशन होगी, आपको लगेगा कि इनकी फैमिली इनसे दूर हो रही है, तो फिर आपको और ज़्यादा टेंशन होगी। आप सोचने लगेंगे कि मेरे वजह से इनकी फैमिली इनसे दूर हो रही है। इनकी फैमिली भी इनसे बहुत प्यार करती है, लेकिन कभी-कभी ईगो इतना हाई हो जाता है कि प्यार मर जाता है। तो बस इनकी फैमिली के साथ वही है। लेकिन अभी इनकी फैमिली नहीं मान रही है, मान जाएंगी अगर आप पॉजिटिव सोचेंगे और ये भी पॉजिटिव सोचेंगे। पॉजिटिव सोचने से ज़िंदगी में बहुत कुछ बदलता है, बहुत कुछ बदलता है। हम जैसा सोचते हैं वैसा ही मैनिफेस्ट होता है। अगर आप सोचेंगे कि इनकी फैमिली शादी के लिए कभी नहीं मानेगी, हमारी शादी शायद ना हो, हम अलग हो जाएं, आप इस ख्याल से अगर डरने भी लगे तो आपके साथ वही होने लगेगा। आपको सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव सोचना है, इनकी फैमिली मानेगी और हमारी शादी होगी, हम साथ रहेंगे। और इन्हें आप पॉजिटिव ही बोला करें कि टेंशन मत लेना, सब कुछ ठीक होगा। इन्हें इनकी फैमिली नहीं समझ रही है इस टाइम, इनसे कम बात कर रही है, इन्हें इस बात से बहुत तकलीफ़ हो रही है। कभी-कभी ये रोते हैं कि प्यार और परिवार के बीच में कहीं मुझे एक को चुनना ना पड़ जाए, क्योंकि ये अपने परिवार से प्यार बहुत करते हैं, उनके बिना भी नहीं रह सकते, और आप तो इनकी ज़िंदगी हैं, आपके बिना तो रहने के लिए सोच भी नहीं सकते। तो डियर, ये चाहते हैं कि सब कुछ अच्छे से हो जाए, ना आप दूर हों ना फैमिली वाले दूर हों, ये साथ रहना चाहते हैं, किसी को छोड़ना नहीं चाहते हैं। और ये अभी आपसे सिर्फ बातें छुपा रहे हैं। इनकी फैमिली जो आपके बारे में बहुत कुछ उल्टा सीधा बोलती है, शायद हो सकता है कि इन्होंने आपके बारे में बताया हो या फिर इनकी फैमिली वाले लोग आपको जानते हों, तो वो बहुत कुछ उल्टा सीधा बोलते हैं, बहुत कुछ आपके बारे में उल्टा सीधा बोलते हैं, नेगेटिव बोलते हैं। हो सकता है कि ये बहुत स्टेबल हो, आप ज़्यादा स्टेबल ना हो, तो बहुत सारे लोग इनसे बोलते हैं यार आप इनसे प्यार नहीं करते हैं, इनके पैसे से प्यार करते हैं।
आप इनसे मतलब से प्यार करते हैं। तो बहुत सारे लोग आपके प्यार को गलत बोल रहे हैं, इनको बहुत कुछ गलत बोल रहे हैं, तो ये कभी-कभी बहुत इमोशनल हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा सैड एनर्जी में रहते हैं। तो डियर, ये आपसे प्यार बहुत करते हैं। कुछ लोग हैं जो अपने क्रश के लिए रीडिंग देख रहे हैं, ये आपसे प्यार करते हैं, लेकिन ये कभी-कभी इस बात से डरते हैं कि अगर किसी को पता चला, हो सकता है कि ये आपसे एज में बहुत बड़े हों, काफ़ी एज डिफरेंट हो, या फिर ये आपके आसपास रहते हों, इनसे बहुत अच्छे रिश्ते हों, फैमिली रिश्ते जैसे हो जाते हैं ना, बहुत अच्छे रिश्ते होते हैं, तो इस तरह का हो, या फिर ये आपके कोई रिलेटिव हो। तो ये इस बात से डरते हैं कि अगर इन्होंने आपसे अपने दिल की बात बोली, अगर इन्होंने आपसे अपने दिल की बात बोली तो कहीं आप किसी और से ना बोल दें कि ये आपके बारे में ऐसा सोचते हैं, आप तो इनके बारे में ऐसा नहीं सोचते हैं। और कुछ लोग हैं जो बात बहुत अच्छे से करते हैं, लेकिन ये आपसे अपने दिल की बात छुपाते हैं, ये आपसे अपने दिल की बात नहीं बोलते हैं। आपके लिए बहुत सरप्राइज़ प्लान करते हों, जैसे होता है ना कि कुछ रिलेटिव होते हैं जो बहुत कुछ अच्छा करते हैं, गिफ्ट वगैरह देते हैं, तो ये आपकी हर एक छोटी-छोटी चीज़ का ध्यान रखते हों, बहुत कुछ अच्छा अच्छा करते हों। ये आपको बर्थडे विश करते हों, आप इन्हें बर्थडे विश करते हो, आप इन्हें फेस्टिवल विश करते हो, ये आपको फेस्टिवल विश करते हो, लेकिन ये अपने दिल की बात आपसे छुपा रहे हैं। ये आपसे प्यार करने लगे हैं, आपके ख्याल इन्हें बहुत आते हैं, आपके सपने बहुत इन्हें आते हैं। कभी-कभी ये सोचते हैं कि ये आपसे पूछें कि आपके सपने इतने क्यों आते हैं। इन्हें इस टाइम बहुत सपने आ रहे हैं आपके, लेकिन ये आपसे नहीं पूछते हैं। हाँ, इनके दिल में एक बहुत स्ट्रॉन्ग सा डर है, ये इस बात का है कि थोड़ा सा सामाजिक तौर का है, जैसे किसी को पता चल गया तो लोग क्या कहेंगे। इन्हें लगता है कि फिर लोग गलत कहेंगे, गलत सोचेंगे, गलत बोलेंगे, आपको भी गलत बोलेंगे। इस वजह से भी ये अपने दिल की बात आपसे नहीं बोलते, छुपाते हैं। जैसे होता है ना कि जब लोगों को पता चल जाता है तो लोग कहते हैं अच्छा ये ऐसे हैं, इनका ये चल रहा था। फिर वो पता है जब आपने इनके बारे में कुछ नहीं सोचा होगा, इन्होंने आपके बारे में नहीं सोचा होगा, तब से वो सोचने लगेंगे चार लोग कि इनका रिश्ता तो बहुत टाइम से चल रहा है, इनके बीच ये मैटर तो बहुत टाइम से चल रहा है। तो फिर इन्हें लगता है कि लोग बहुत उल्टा सीधा बोलेंगे, बहुत गलत सोचेंगे, आपके बारे में गलत सोचेंगे, इसलिए डियर ये आपसे अपने दिल की बात नहीं बोलते हैं, छुपाते हैं।
और ये आपसे प्यार तो बहुत करने लगे हैं। अगर आप इनके एक मैसेज का जवाब नहीं देते ना, तो ये पचास बार व्हाट्सअप चेक करते हैं कि अभी आपका जवाब नहीं आया, अभी आपका जवाब नहीं आया। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये ऐसा करते हैं, आप भी ऐसा करते हैं। अगर आपने ना कुछ बोला तो आपको उसका जवाब तुरंत चाहिए होता है। इन्होंने आपको जवाब क्यों नहीं दिया, अभी तक आपका मैसेज देखा कि नहीं देखा। ऐसा आप और किसी के साथ नहीं करते हैं, लेकिन इनके साथ आपका ऐसा ही है। अगर आपने इन्हें कोई बात सेंड की, कुछ भेजा, तो आप उसे कई बार देखते हैं, इन्होंने अभी तक देखा कि नहीं देखा, क्यों नहीं देखा, ये मेरे मैसेज इतनी देर से क्यों देखते हैं, मतलब बहुत सारे सवाल। और ऐसे ही इनका भी हाल है, समझ रहे। डियर, ये आपसे प्यार बहुत करते हैं, लेकिन समाज की वजह से बहुत सोचते हैं। आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग है और आपकी एनर्जी बहुत हाई है। आप जैसा सोचते हैं वैसा होता है, देर से हो या फिर जल्दी हो, ये मायने नहीं रखता, लेकिन आप जो सोचते हैं वैसा ही होता है। आप कभी सोचना, ध्यान देना कि आपकी ज़िंदगी में जो भी चीज़ें आई हैं, क्या कभी उस चीज़ के बारे में आपने सोचा था? कोई ड्रेस हो या फिर कॉपी हो या फिर पेन हो या फिर कोई भी चीज़ हो, ज़रूरत की ही चीज़ हो, खाने की चीज़ हो, आपने सोचा कि आपको ये खाना था, आपका ये खाने का मन कर रहा है, बहुत दिन से ये खाने का मन कर रहा है और अचानक से वो चीज़ आ गई, या फिर कुछ ऐसा हुआ कि वो चीज़ आपको मिल गई खाने के लिए, कुछ भी, कोई भी फूड। तो डियर, ये भी मैनिफेस्टेशन होता है, ये भी एक ऐसी एनर्जी है कि आप सोच रहे थे और ये मैनिफेस्ट हो गया, ये पूरा हो गया। तो डियर, इसी तरह से है कि आप जैसा सोचेंगे वैसा होगा। अगर आप ज़्यादा सोचेंगे, ज़्यादा डरेंगे तो फिर उसी तरह से होगा, वही सारी चीज़ें होंगी। डियर, ये आपसे प्यार बहुत करते हैं और आप भी इनसे बहुत प्यार करते हैं और आप सोचते हैं कि ईश्वर जो करेंगे वो सब कुछ अच्छा करेंगे। आपने सब कुछ ईश्वर पे छोड़ दिया है, लेकिन इन्होंने ईश्वर पे नहीं छोड़ा है, इन्होंने लोगों के डर की वजह से छोड़ रखा है। इन्हें लगता है कि लोग क्या कहेंगे, घर वाले क्या कहेंगे, आपके घर वाले क्या कहेंगे, जो बहुत अच्छे रिश्ते हैं, दोस्ती के रिश्ते हैं, वो भी ख़त्म हो जाएंगे और फिर कोई किसी पे भरोसा नहीं करेगा। इस वजह से डियर, ये आपसे नहीं अपने दिल की बात बोल रहे हैं, लेकिन आप बहुत पॉजिटिव हैं। आप सोचते हैं कि ईश्वर जो आपकी लाइफ में करेंगे वो अच्छा होगा। आपने सब कुछ ईश्वर पे छोड़ा है और ये आपको पॉजिटिव भी बहुत मानते हैं। इनके दिल में बहुत सारी बातें हैं आपके लिए जो ये सिर्फ अपने दिल में ही रखते हैं, आपसे नहीं बताते। ये आपकी बहुत तारीफ़ करना चाहते हैं, आपसे बोलना चाहते हैं कि आप बहुत खूबसूरत हैं, ये आपको बहुत पसंद करते हैं, ये आपसे बहुत प्यार करने लगे हैं। डियर, ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव सोचते हैं।
और जो सारी बातें ये अपने दिल में रखते हैं। आपको ऐसा फील भी होता है कि ये भी आपको पसंद करते हैं। ऐसा नहीं है कि आप एक तरफा प्यार कर रहे हैं, प्यार ये भी कर रहे हैं आपको, पसंद ये भी कर रहे हैं आपको, लेकिन अभी बोल नहीं रहे। आप भी नहीं बोल रहे हैं और ये भी नहीं बोल रहे हैं। लेकिन डियर, आपने ईश्वर पे सब कुछ छोड़ रखा है। आप बहुत पॉजिटिव सोल हैं और आप ऐसे ही हमेशा पॉजिटिव रहिएगा। आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव सोल हैं और मेडिटेशन आप ज़रूर करिएगा। आप अपना ख्याल रखिए और अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, सोचने का काम लोगों का है, लोगों को करने दीजिए। आप तो सिर्फ पॉजिटिव रहिए और मेडिटेट ज़रूर करिए, अपना ध्यान ज़रूर रखिएगा। अगर डियर आप इस चैनल पर नए हैं, आपको हमारा वीडियो पसंद आया है, आपका दिल कहता है, आपकी आत्मा कहती है, तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। Jai shri Krishna.